हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, नया साल यानी कि 2023 आ चुका है। तो सबसे पहले तो आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। अब दोस्तों, नए साल के अंदर जो परीक्षाएं हैं, जो भर्तियां हैं, क्या नई भर्ती होने के आसार हैं या पुरानी भर्तियों का ही कार्यक्रम चलता रहेगा, उनकी जो पेंडेंसी है उसके एग्ज़ाम चलते रहेंगे, तो उसको लेकर के आप सभी के जो डाउट थे तो वो उसको क्लियर करने के लिए मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आ चुका हूं, जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि सभी विद्यार्थियों के लिए क्या बड़ा अपडेट दिया है बोर्ड ने। यहाँ पे हम दोनों बोर्ड की बात करेंगे दोस्तों, rpsc की भी और rsmssb बोर्ड की भी, यानी कि राजस्थान लोक सेवा आयोग जो है उसकी भी और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जो है उसकी भी हम बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो के दोस्तों मैं आपको, आपके लिए दो सेशन लेके आऊँगा, एक अभी और एक कल मॉर्निंग में, एक सुबह, ठीक है ना। क्योंकि इस वीडियो की जो ऑफिशियल न्यूज़ है वो अभी भी मैं आपको बताऊंगा और कल मॉर्निंग में भी बताऊंगा। कल मॉर्निंग में उसका डिटेल एनालिसिस बताऊंगा, लेकिन वो इस वीडियो से अलग होगी। क्लियर है दोस्तों? तो अभी आप लोग ये वीडियो देखोगे लास्ट तक तो आपको एक मैप क्लियर हो जाएगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों। चलिए अब वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों rpsc बोर्ड की। तो rpsc बोर्ड ने ये कहा है कि जैसे कि आपको पता है कि 2022 में भी rpsc ने कुछ परीक्षाएं कराई थी, अब 2023 के लिए भी rpsc ने अपना एक शेड्यूल तैयार किया है, एक रूपरेखा तैयार की है, जिसके अंदर उन्होंने बोला है कि हम लोग कम से कम, कम से कम नहीं तो 50 परीक्षाएं करवाएंगे, कम से कम नहीं तो 50 परीक्षाएं करवाने के आसार उन्होंने बताए हैं, ठीक है ना। और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा है कि जो 2022 की जो कोई भी अगर पेंडेंसी है, हम लोग ये चेक करेंगे कि 2022 की क्या पेंडेंसी है, यानी कि कौन सी भर्ती ऐसी है जो 2022 में कराई जानी थी लेकिन नहीं करा पाए, जो शेष है अभी भी, वो भी हम लोग अब 2023 के अंदर उसके ऊपर फोकस करेंगे। तो इन्होंने दो टाइप के फोकस बताए हैं, एक बताया कि प्राइमरी फोकस और एक बताया सेकेंडरी फोकस। प्राइमरी फोकस यानी कि प्राथमिक ध्यान जो है वो किस पे रहेगा, जो भर्ती 2022 में करानी चाहिए थी लेकिन वो पेंडिंग रह गई है या फिर उसका पेपर वगैरह नहीं हुआ है, उसके ऊपर रहेगा। तो पहला फोकस उसके ऊपर रहेगा। दूसरा फोकस रहेगा किसके ऊपर, न्यू वैकेंसी के ऊपर। दूसरा फोकस किसके ऊपर रहेगा दोस्तों, नई भर्तियां निकालने के ऊपर। जैसे आप लोगों के डाउट है ना कि 2023 में नई भर्ती आएगी, बिल्कुल आएगी। rpsc बोर्ड ने आ, ये अपडेट दिया है कि ये बिल्कुल आएगी, ठीक है। इस अपडेट का ना एनालिसिस वीडियो भी लेके आऊंगा मैं एक, इस अपडेट की एनालिसिस वीडियो आप सभी के लिए कल सुबह आएगी, तो तैयार रहना कल सुबह, ठीक है।
अब दोस्तों ये तो हो गई rpsc बोर्ड की बात। अब हम बात करें rsmssb बोर्ड की, यानी कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की। तो इसने भी ये कहा है कि हमारे भी दो फैक्टर रहेंगे, एक वो जो शेष भर्तियों को कवर करवाएंगे हम 2023 के अंदर, जो भर्तियां पेंडिंग है, जैसे कि अभी vanrakshak वाला जो इशू चल रहा था कि vanrakshak का पेपर लीक वगैरह, उस मामले को, उस मामले को भी सुलझाया जाएगा। उस मामले के अंदर जो कार्रवाइयाँ हैं उसकी अपडेट दी जाएगी विद्यार्थियों को। उसके अलावा 2023 के लिए एक रूपरेखा तैयार की जाएगी, एक फिक्स प्लानिंग तैयार की जाएगी। उस प्लानिंग में क्या होगा दोस्तों, उस प्लानिंग में डेट, एग्जाम, वैकेंसी, ये चीज़ें आपको बताई जाएगी कि कौन सी भर्ती आने वाली है, किस तारीख को आने वाली है और उसकी परीक्षा कब होगी। सारा कुछ मतलब कि एक रूपरेखा, एक रूपरेखा तैयार करके देंगे, एक चार्ट टाइप तैयार करके देंगे आप लोगों को, ठीक है ना। कौन से बोर्ड, एक तो rpsc और एक rsmssb, ये दोनों के दोनों बोर्ड आपके लिए चार्ट तैयार करके देंगे कि कौन-कौन सी भर्तियां आने वाली है, कौन-कौन सी परीक्षाएं होने वाली है, पेंडिंग कौन सी थी जो 2022 की है और नई कौन सी है जो 2023 में इन्होंने लेटेस्ट निकाली है, ठीक है। अब जैसे आपका डाउट हमेशा से रहा है कि नई भर्ती, नई भर्ती, नई भर्ती आएगी 2023 के अंदर। अब विद्यार्थी कह रहे हैं सर 2022 वाली क्लियर नहीं हो रही है तो 2023 की कैसे आएगी? बिल्कुल आएगी 2023 की, जैसा मैंने आपको पहले बता दिया है कि 2022 की कवर करवा के 2023 की आएगी। क्लियर है ये बात? तो 2023 की भी आएगी। अब दोस्तों एक बात ध्यान रख लो, 2023 के अंदर क्या कि आपको सीईटी पे फोकस करना है, सीईटी पे। अब सीईटी आपका दोनों लेवल का है तो दोनों लेवल पे आप लोग फोकस करो, एक तो सीनियर सेकेंडरी वाला और एक आपका ग्रेजुएशन वाला, ठीक है। सीनियर सेकेंडरी में जो ट्वेल्थ लेवल, अ, पे जो एग्जाम है उनके लिए, ग्रेजुएशन वाला वो जिनका बैचलर लेवल पे, डिग्री लेवल पे एग्जाम है उनके लिए। तो दोस्तों सीईटी के बिना कुछ भी नहीं है, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, सीईटी यानी कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, बोले तो समान पात्रता परीक्षा, इसके बिना आपका कहीं भी गुजारा नहीं होने वाला। समान पात्रता परीक्षा, इसको आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। ये आप लोग मान सकते हो कि आपके लिए एक ईजी यानी कि एंट्री गेट है, ये आपके लिए एक प्रवेश द्वार है। किसके लिए दोस्तों? जो आपकी आने वाली भर्तियां हैं ना उनके लिए। क्लियर? जो आपकी जितनी भी भर्ती आएगी, जैसे मान लो मैं बात करूं कि vanpal की आएगी, जैसे vanpal की भी मैंने अपडेट दी थी दोस्तों, आज सुबह जो वीडियो डाली है उसको देखो, vanpal की अपडेट आपको मिल जाएगी। तो vanpal की है जैसे, अब vanpal क्या है, ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसी है, तो इसके लिए सीईटी कौन सा, अ, अनिवार्य है? सीईटी जो कि आपका ट्वेल्थ लेवल का है। क्लियर? अब जैसे मान लो कि आ गया कि, अ, कोई, अ, ऑफिसर अधिकारी पोस्ट की आ गई, मान लो कि, अ, जिसमें आपको ग्रेजुएशन चाहिए, ठीक है ना, जैसे sub inspector की आ गई या कुछ और आ गया, तो उसके अंदर आपका सीईटी कौन सा लागू होगा, जो आपका ग्रेजुएशन का है, जो आप ग्रेजुएशन यानी कि स्नातक स्तर पे, जो कॉमन स्नातक स्तर पे आप लोग जो परीक्षा दोगे ना, वो आपका लागू होगा। जैसे अब स्नातक स्तर वाले कब देंगे, सात और आठ जनवरी को, सात और आठ जनवरी को, तो ये उसके अंदर लागू होगा। जैसे ही आप लोग सीईटी क्वालिफाई करोगे आपका नेक्स्ट स्टेप बढ़ जाएगा, आपको एग्जाम देने का मौका मिल जाएगा। किसका, उस रिकमेंडेड भर्ती का जिसके लिए आपने सीईटी अप्लाई किया था, ठीक है ना। क्लियर है दोस्तों ये बात? तो अब तो आपके मन में कोई डाउट नहीं होगा नई भर्ती को लेके, परीक्षाओं को लेके, बोर्ड की अपडेट को लेकर के। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को सारा सारा अपडेट समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपका कोई डाउट या क्वेरी है, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। और वैसे आपके लिए कल सुबह एक स्पेशल वीडियो लेके आ रहा हूं मैं, जिसमें हम बात करेंगे बोर्ड के एनालिटिक्स के बारे में, बोर्ड के एनालिटिक्स के बारे में, यानी कि बोर्ड ने क्या क्या एनालिसिस किया है, क्या क्या उसने प्लानिंग की है 2023 के लिए आप लोगों के लिए, ठीक है ना। तो वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि दोस्तों देखो इस साल आपको आ, ये टारगेट लेके चलना है कि इस साल तो आपको कामयाबी मिलनी ही मिलनी चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या है, हर पल एक्टिव होना रहना पड़ेगा, हर पल आपको मेहनत करनी पड़ेगी। क्लियर है दोस्तों ये बात? तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अपडेट समझ में आ गया होगा। अगर अच्छा लगा हो, आपको समझ में आ गया हो, तो वीडियो को लाइक कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को कर दो शेयर, क्योंकि ये बहुत से लोगों के मन में ये सवाल अभी घूम रहा है, नई भर्ती आएगी या नहीं आएगी, परीक्षा होगी या नहीं होगी। तो आप लोग इस वीडियो को शेयर कर दो ताकि वो भी इस लेक्चर को सुन के और समझ सकें, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो लोग चैनल पे नए हैं ना, वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो यार, ताकि हमारी जितनी भी ऑफिशियल वीडियो है वो आप तक फटाक से पहुंचे और आप लोगों को सही अपडेट सही समय पे मिल जाए। इसके अलावा अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हो, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और इसके अलावा आप बोलोगे सर कितने के अलावा बोलोगे यार, क्या करें, अपडेट इतने हैं। इसके अलावा अगर आप लोग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो ना, तो आपके लिए चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट आप लोग वहां से वीडियोस को देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो कोई भी डाउट है, क्वेरी है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।